नमस्कार, हमारे जो भी नए मित्र हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन प्रेस कर लीजिए। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। शीला जी एक कप चाय का इंतज़ार कर ही रही थी कि उन्हें कुछ मसालेदार चटपटा सौंधा सौंधा सा खुशबू आते ही उनके मुंह में पानी आने लगा। आज बहू ने कुछ स्पेशल बनाया है, मुझे भी खाने को मिलेगा। लगता है कोई मेहमान आने वाले हैं। झट से शीला जी उठ खड़ी हुई और किचन की ओर जाने लगी। तभी उनकी बहू सीमा, मम्मी जी आप यहाँ क्या कर रही हैं? देखती नहीं हैं क्या कितना सारा सामान फैला हुआ है? मैं काम कैसे करूँगी? आपको तो बस बैठकर खाने की आदत है, तो कुछ समझ में ही नहीं आता आपको। चलिए जल्दी से हटिए मेरे रास्ते से और जाइए, जाकर कपड़े उठा लाइए। बहुत कम कपड़ा है, आप इतना तो कर ही लेंगी ना। मेरे और दोनों बच्चों और आपके बेटे का ही कपड़ा है, मोहल्ले वालों का नहीं है। तीन दिन का कपड़ा पड़ा हुआ था, सो हमने मशीन में धो डाला। सारा कपड़ा समेट कर ले आइए और हाँ, छत पर जा ही रही हैं तो सारे फूल के गमले में पानी भी देती आइएगा। आपको तो इतना भी नहीं होता है कि जब छत पर धूप सेकने जाती हैं तो फूल में पानी भी डाल दें। जब तक मैं आपको गला फाड़ फाड़ कर कुछ ना कहूँ, आपको कोई असर ही नहीं होता बातों का। अब खड़ी खड़ी मुंह क्या देख रही हैं, जाइए जल्दी से कीजिए। शीला जी नम स्वर में बोली, हाँ हाँ बहू, क्यों नहीं, मैं अब भी कपड़े उठा लाती हूँ और फूलों में पानी भी देती आऊँगी। शीला जी यह कहते हुए जल्दी जल्दी से छत पर जाने लगती हैं। तभी शीला जी का पाँव फिसल जाता है और वह सीढ़ी पर पैर फिसलने की वजह से गिर जाती हैं। उनको गिरे हुए दो घंटे बीत जाते हैं, पर कोई खोज खबर लेने तक नहीं आता है। जब शीला जी खुद से अपने आप को संभालते हुए किसी तरह कपड़े उठाकर नीचे आती हैं तो उनकी बहू, बेटे और दोनों बच्चे खुशी खुशी सभी बैठकर खाना खाने का आनंद ले रहे होते हैं। सबने शीला जी के तरफ देखा, लेकिन किसी ने शीला जी से खाने को नहीं पूछा। एक तो भूख की वजह से शीला जी का दम निकल निकला जा रहा था, दूसरी तरफ गिरने की वजह से उनके कमर की हड्डी खिसक गई थी, जिसके कारण अब उन्हें चलने फिरने की भी परेशानी हो गई थी। भूखे पेट रात भर करवटें बदलती रहीं, आंखों से आंसुओं की धारा रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। आज उन्हें अपने पति की बहुत याद आ रही थी। जब भी शीला जी परेशान होती, उसके पति हमेशा साथ देते, पर आज बेचारी अकेली थी, इसलिए उनका दिल बैठा जा रहा था। आज की यह भयानक रात मानो हर रात से लंबी हो गई हो। शीला जी सूरज निकलने का इंतजार कर ही रही थी, न जाने सुबह उनकी आंख कब लग गई। इतने में बहू कमरे में आकर ताना देना शुरू कर देती है, हाँ हाँ महारानी सोए रहिए, घर का सारा काम नौकरानी बहू है ही करने को, ठाठ बाट से पलंग तोड़ रही हैं। शीला जी के कानों में आवाज़ जाते ही हड़बड़ा जाती हैं और नम स्वर में बोलती, नहीं बहू ऐसी बात नहीं है, वो मेरे कमर में चोट लगी है ना, और कल हमने खाना भी नहीं खाया है तो तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही है। हाँ हाँ, आपके पास तो सौ बहाने होते हैं। यह सब सुना सुनकर शीला जी का दिल छलनी हो उठा। शीला जी की सबसे पहले उठकर अपने पूजा रूम को साफ करती हैं, फिर घर का झाड़ू बर्तन करके जैसे ही बहू से कुछ खाने को मांगती हैं, बहू कुछ खाने को दे दो, कल से बड़ा चटपटा खाने का मन कर रहा है, कल तुमने कुछ अच्छा सा बनाया था ना खाने को, तब से मेरा मन कर रहा है। कल तो मैं खा नहीं पाई पर आज कुछ है तो दे दो। मम्मी जी आपकी इतनी सुबह सुबह खाने की पड़ी है, थोड़ा सब्र कर लीजिए, अभी तो किसी ने कुछ खाया ही नहीं। घर में जाइए, जाकर अपने कमरे में बैठिए, खाना भिजवा दूंगी। यह सुनकर निराश होकर शीला जी अपने कमरे में बैठ जाती हैं। कुछ ही देर बाद कमरे के बाहर से हंसी ठिठोली की आवाज़ आने लगती है। शीला जी जैसे ही दरवाज़ा खोल के देखती हैं तो बहू और उनकी सहेलियां पकौड़े, समोसे और जलेबियां खाई जा रही थी। शीला जी का इधर भूख से जान निकला जा रहा था। आखिर शीला जी बेचारी कितने दिन भूखी रहती। एक प्लेट उठाकर किचन की ओर चल पड़ी और कुछ खाने को प्लेट में डालने ही वाली थी कि बहू धमक पड़ी, अरे माँ जी आप देख नहीं रही, गेस्ट आए हुए हैं और आपको खाने की पड़ी है, जाइए अपने कमरे में जाइए, बाद में आप खा लीजिएगा। अब शीला जी अंदर से पूरी तरह टूट चुकी थी। खून का आंसू उनकी आंखों से छलक पड़े। कई बार शीला जी ने यह सोचा कि बेटे से बात करके बहू की सारी बात बता दे। फिलहाल शीला जी अपने कमरे में जाकर लेट जाती हैं। अब सुबह से शाम होने चला था, बेटा भी ऑफिस से घर आने ही वाला था कि बहू, मम्मी जी आपको भूख लगी है या नहीं, सोए ही रहिएगा क्या, खाना भी खाना है आपको। शीला जी की तो वैसे भी भूख से जान निकली जा रही थी, बेचारी झट से बाहर आ जाती है। उनके उसके बाद जो उन्होंने देखा, देखकर उनका कलेजा फट गया। माँ जी अगर आपको खाना है तो फटाफट से बर्तन सारा धो लीजिए, फिर यह जो खाना रखा हुआ है यह खा लीजिएगा। शीला जी को जो खाना दिया गया था वह जूठा था, वह भी बहू और उनकी सहेलियों की। शीला जी ने सारे बर्तन धो लिए पर जो खाना उन्हें मिला था जूठन, वह उन्होंने नहीं खाया। जाकर अपने कमरे में लेट गई। जैसे ही बेटा घर वापस आता है ऑफिस से, बहू अपने पति की कान भर देती है कि तुम्हारी माँ को खाना दिया था हमने, पर उन्होंने खाना बर्बाद कर दिया। गुस्से में बेटा तिलमिला उठा और माँ के पास जाता है और माँ अपने खाना बर्बाद क्यों किया, नहीं खाना होता है तो आपने बताया क्यों नहीं? पहले बता दी होती तो आपके लिए खाना नहीं बनता। आगे से जब आप कहोगी तभी खाना बनेगा, नहीं तो आज से आपका खाना बंद। शीला जी की तो जैसे ज़िंदगी ही उजड़ गई। एक तो पति का सहारा नहीं रहा, दूसरी तरफ बेटे और बहू भी अच्छा व्यवहार नहीं कर रहे थे। यह अंदर से टूट चुकी थी। तभी एक दिन शीला जी को याद आया कि उनके पास एक बहुत ही कीमती तोहफा उनके पति ने उन्हें दिए थे, वो अभी तक उन्होंने संभाल कर रखा हुआ था। आज वह पति की याद में उसे तोहफे को निकाल कर देखने लगी और उन्हें वह वादा भी याद आ गया जब उनके पति कहा करते थे कि जीवन में तुम कभी हिम्मत मत हारना और तुम्हें जब भी मेरे इस तो दिए हुए तोहफे का कुछ ऐसा काम आ जाए जिससे तुम अपने मान सम्मान और स्वाभिमान को संभाल कर रख सको तो इसका भरपूर फ़ायदा उठाना। तभी शीला जी के मन में एक सवाल आता है, क्यों ना इस तोहफे को बेचकर हम अपने लिए कुछ ऐसा करें जिससे हम भी एक अच्छा मान सम्मान भरा जीवन जी सके। तभी दिल पर पत्थर रखकर उन्होंने अपने पति के दिए हुए तोहफे यानी मंगलसूत्र को बेच डाला। उस मंगलसूत्र से अच्छे खासे रकम मिल गए थे उन्हें। सबसे पहले हाथ में पैसे आते ही वो एक छोटे मोटे दुकान में जाकर अपने लिए अपने पसंद का पकौड़े और जलेबी खाती हैं। वही दुकान में बैठे बैठे शीला जी को एक तरकीब आती है कि क्यों ना एक दुकान खोल लिया जाए पकौड़े और जलेबी की। अगले ही दिन एक स्कूल के पास शीला जी ने छोटा सा दुकान और खोला। भगवान की दया से उसकी दुकान भी अच्छी खासी चलने लगी, अच्छी इनकम हो जाती थी। इतना हो जाता था जिससे उनका गुजारा अच्छे से चल जाता था। एक दिन शाम को शीला जी के घर में कदम पड़ते ही बहू बेटे सर पर सवार हो गए। मम्मी जी आप कहाँ गई थी? हम लोग घर में काम करते करते थक जाते हैं और आपको घूमने की पड़ी है। शीला जी, तुम दोनों को हमसे मतलब ही क्या है? ना तो तुम मुझे खाने को देती हो, ना ही मुझसे ढंग से बात करती हो, तो मैं घूमूं नहीं तो और क्या करूं? और हाँ, एक बात बता दूं कि मैं कहीं घूमने नहीं गई थी, बल्कि अपना काम ही करने गई थी। खुद का दुकान खोल लिया है हमने, अपने पैरों पे खड़ी हूँ अब मैं, किसी के सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है अब हमें। यह सब सुनकर बेटे और बहू अचंभित हो जाते हैं कि आखिर इतने पैसे मम्मी जी के पास कहाँ से आए।
सुन लो तुम दोनों, आज से मैं दुकान में ही रहूँगी। मैंने अपना सोने का प्रबंध कर लिया है। और हाँ, तुम दोनों सोच रहे होगे ना इतने पैसे मेरे पास कहाँ से आए, तो सुन लो, मैंने अपना कीमती तोहफा जो तुम्हारे पिताजी हमें दिए थे ना मंगलसूत्र, उसको बेच डाला और उससे अच्छे खासे रकम मिल गए। उस पैसों से हमने रोजगार कर लिया और बाकी के पैसे जो बचे हैं हमने अपने खाते में रख लिया है। यह सब सुनकर बहू बेटे अचंभित हो जाते हैं, मम्मी जी के पास इतना कीमती तोहफा भी था, हमें तो पता ही नहीं चला। खैर जो भी हो, अभी आप यह घर छोड़कर कहीं मत जाइए, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। आखिर आपके सिवा मेरा भी कौन है इस दुनिया में, सब साथ मिलकर रहेंगे। और हाँ, आज से हम दोनों दुकान में भी हाथ बटाया करेंगे माँ जी। रही बात सोने की, तो यह घर भी तो आप ही का है ना, आप घर में सोइए ना, दुकान में क्यों सोना माँ जी। फिर शीला जी भी अपने पोते और पोती का मुंह देखकर पिघल जाती हैं और आज से सब मिलजुल कर रहने लगते हैं। शीला जी को जो मान सम्मान मिलना चाहिए था उससे बढ़कर उन्हें मिला। तो दोस्तों, कहते हैं कि हिम्मत कभी नहीं हारना चाहिए, चाहे हालात जो भी हो, अगर खुद पर विश्वास और मेहनत करते रहे तो हमें कामयाबी ज़रूर मिलती है। अपने बड़े बुजुर्गों, माता पिता का आदर करें। आज की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हर हर महादेव।